हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का wifistudy studios में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में हम कवर करने वाले हैं भारतीय संविधान की संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची यानी कि union list, state list और Concurrent List से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं। तो ये वीडियो सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेगी, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करना, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। ठीक है दोस्तों, और देखिए इस वीडियो में सबसे पहले मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बताने वाला हूं और उसके बाद जो है क्वेश्चंस पे लेके चलेंगे। ये क्वेश्चंस हैं, ठीक है, और इन सभी क्वेश्चंस में से आप कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं अपना स्कोर इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों सबसे पहला पॉइंट लिखा है, हमारे संविधान की सातवीं अनुसूची में केंद्र सरकार यानी कि संसद और राज्य सरकार यानी कि विधानमंडल की शक्तियों के बंटवारे हेतु तीन सूचियां रखी गई हैं। ठीक है, इसमें सबसे पहली है दोस्तों union list यानी कि संघ सूची। इसमें कानून बनाने का अधिकार संसद के पास होता है। ठीक है, इसमें सौ विषयों पर आ, union list यानी कि संसद कानून बना सकती है। दूसरे नंबर पर आती है दोस्तों राज्य सूची यानी कि State List. ठीक है, इसमें कानून बनाने का अधिकार विधानमंडल के पास होता है। इसमें कितने इकसठ विषय आते हैं, ठीक है, State List में, तो ये भी आपको याद रखना है। और देखिए दोस्तों कुछ ये ऐसे विषय हैं जिसपे संसद को कानून बनाने का अधिकार है, जिसमें आता है राष्ट्रपति शासन की स्थिति में, ठीक है, और दूसरा पॉइंट हमारा आता है राष्ट्रीय आपातकाल की स्थिति में, तीसरा पॉइंट है राज्यसभा द्वारा, और चौथा पॉइंट है संबंधित राज्य की सहमति से। ठीक है, तो यहाँ पर ये चार पॉइंट है जिसमें आपका आ, स्टेट में लॉ बना सकते हैं यानी कि कानून बना सकती है कौन, union list यानी कि संसद हमारी। नेक्स्ट हमारी आती है Concurrent List. देखिए Concurrent List क्या होती है, Concurrent List में यानी कि समवर्ती सूची में कानून बनाने का अधिकार संसद और विधानमंडल दोनों के पास होता है। यानी कि कुछ ऐसे विषय हैं जिन पर दोनों ही आ, आ, संसद और विधानमंडल दोनों ही कानून बना सकते हैं, उन विषय को Concurrent List में रखा गया है। इसमें बावन विषय आते हैं, ये आपको याद रखना है। ठीक है दोस्तों, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कुछ अब मैं इंपॉर्टेंट ऐसे विषय बताता हूँ। सबसे पहले union list के डिस्कस कर लेते हैं जिस पर union list यानी कि संसद के द्वारा कानून बनाए जाते हैं। सबसे पहला आता है सुरक्षा। सुरक्षा से संबंधित कोई भी कानून बनता है वो हमारी संसद द्वारा बनाया जाता है। स्टॉक मार्केट, युद्ध में अगर कोई भी कानून बनाना पड़ रहा है, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय संधियों से संबंधित होगा, विदेशी ऋण से संबंधित होगा। ठीक है, मैं फटाफट बता देता हूँ, फिर क्वेश्चंस पे चलेंगे। बैंकिंग में कोई भी लॉ बनता है, वायु, जल, रेल परिवहन, इन सभी में भी आपकी संसद के द्वारा ही कानून बनाए जाते हैं। जनगणना, ठीक है, अंतर्राज्यीय नदियां, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट आता है दोस्तों राज्य सूची। अब State List में यानी कि स्टेट द्वारा, विधानमंडल द्वारा कौन कौन से कानून बनाए जाते हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले कृषि हो गया, पुलिस, आपको पता है पुलिस स्टेट के आ, अंडर में ही होती है, जेल हो गया, न्याय, सिंचाई, ये आपके किस में आते हैं, State List में। ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करके पढ़ेंगे इसलिए अच्छे से समझ में आएगा। पंचायती राज हो गया, भू राजस्व हो गया, ठीक है, लोक स्वास्थ्य हो गया, तो ये सारी चीजें हो गई State List में। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा ऐसे कौन से विषय है जिसपे दोनों संसद और विधानमंडल दोनों लॉ बना सकते हैं, तो ये Concurrent list में जो आते हैं, सबसे पहले है शिक्षा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कई बार एग्जाम में आ चुका है कि Concurrent list में शिक्षा आपसे पूछा जाएगा कि शिक्षा किस सूची का विषय है, तो आपको Concurrent list आंसर करना है। बहुत सारे स्टूडेंट स्टेट कर देते हैं तो कंफ्यूज नहीं होना है। मजदूर संगठन, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार रिपीट हो चुका है। जनसंख्या नियंत्रण, कई आपने कई बार सुना होगा कि केरला में जनसंख्या नियंत्रण कानून लागू कर दिया है, या फिर किसी भी स्टेट में हो जाता है, या होने की होने के लिए न्यूज़पेपर में आप देखते होंगे, क्योंकि वो Concurrent list में आता है, ठीक है। फिर आता है राष्ट्रीय जलमार्ग, ठीक है, जंगल, ये सभी किस में आते हैं दोस्तों, Concurrent list में आते हैं। दोस्तों एक पॉइंट आपको नोट करना है, वो विषय जो संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में शामिल नहीं है, उन अविशिष्ट विषयों पर कानून का अधिकार संसद को ही है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अविशिष्ट विधायी शक्तियां कहलाती हैं ये, ठीक है प्यारे दोस्तों। तो अब हम चलते हैं कहां पर, क्वेश्चंस पे, और क्वेश्चंस में आपको क्या करना है, आंसर बताने हैं भाई। तो यहां पर सबसे पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की समवर्ती सूची की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है, धारणा किस देश के संविधान से ली गई है। दोस्तों समवर्ती सूची की धारणा ली गई है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, ठीक है प्यारे दोस्तों। और देखिए यार, आपसे रिक्वेस्ट है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए। सुबह सुबह ये वीडियो आप देखते हैं और डेली मैं ये gk बूस्टर क्विज की वीडियो सुबह सुबह लेके आता हूँ मॉर्निंग में, तो आपका फर्ज बनता है एक बार वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों तक पहुंचा दिया करें। दूसरा क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा विषय राज्य सूची के अंतर्गत नहीं आता है। ध्यान से सुनिएगा, ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे कि कौन सा विषय आता है कौन सा नहीं आता है, बस इनमें ही कंफ्यूज कर दिया जाएगा। तो आप देखिए इसमें से कौन सा विषय राज्य सूची के अंतर्गत नहीं आता है। तो यहां पर अगर बात कीजिए दोस्तों रक्षा की, तो रक्षा का जो विषय है किसमें आता है, ये आता है आपका union list में। अभी बताया था ना मैंने पीछे, ध्यान से आपने देखा होगा तो आप इसको इजिली कर लेंगे। तीसरा क्वेश्चन है, निम्न में कौन सी मद समवर्ती सूची के अंतर्गत आती है।
समवर्ती सूची के अंतर्गत आती है दोस्तों मजदूर संघ। इन चारों ऑप्शन में मजदूर संघ इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से विषय हमारे संविधान की समवर्ती सूची में शामिल नहीं है? तो देखिए कौन से विषय समवर्ती सूची में शामिल नहीं है, ध्यान से सोचिए भाई। आपका मजदूर संघ तो आता है, जंगली जानवरों तथा पक्षियों का संरक्षण, जंगल, ये भी आते हैं, बट यहाँ पर अगर शेयर बाजार की बात की जाए, भावी बाजार, ये नहीं आता है। ये किसमें आता है ये भी आप रिमाइंड करिए, थोड़ा सा रिमाइंड करेंगे तो आ जाएगा, बिल्कुल union list में। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के संबंध में निम्न में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? बताइए फटाफट। तो जैसे अभी बताया था स्टॉक एक्सचेंज किसका है, union list का, तो फिर से यहाँ पे गलती लिखा है स्टॉक एक्सचेंज समवर्ती सूची में Concurrent list में, तो ये नहीं आएगा। चलिए नेक्स्ट पर आते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने से पहले मैं आपको यहाँ पर ज्वाइनिंग प्रोसेस बताना चाहता हूँ अनअकैडमी प्लस का। अगर आप कोर्स लेना चाहते हैं किसी भी एग्जाम के लिए, रेलवे की तैयारी कर रहे हो, एसएससी की कर रहे हो, बैंक की कर रहे हो, डीआरडीओ की कर रहे हो या यूपीएससी की कर रहे हो, किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, तो रेलवे का या फिर अदर एग्जाम का सब्सक्रिप्शन आप ज्वाइन कर सकते हो अनअकैडमी प्लस पर। उसके लिए सबसे पहले आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप अपने मोबाइल में डाउनलोड करना होगा। जैसे आप उस ऐप को डाउनलोड कर लेते हैं तो उसमें आपको अपना मोबाइल नंबर भर के लॉगिन करना है, उसके बाद अपना गोल सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपका ना गोल आपका सेलेक्ट हो जाता है, जिस भी एग्जाम की तैयारी करेंगे वही सेलेक्ट करिएगा। गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करेंगे, जितने मंथ का कोर्स लेना है उतना सेलेक्ट करिए, कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिएगा। जहां पर लिखा होता है एंटर Referral Code, वहां पर आपको डालना है SAURABH11 और अप्लाई के बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इसको डालने के बाद में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो फीस होगी वो कम होकर दिखना स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद आपको प्रोसीड पेमेंट पे क्लिक करके पेमेंट कर देना है। ठीक है, कोई डाउट आएगा पूछ लेना। आप डिस्काउंट कोड को, ये डिस्काउंट कोड है, इसको किसी भी एग्जाम में अप्लाई करेगा वहीं पर अप्लाई होगा और डिस्काउंट मिल जाएगा। चलिए अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, समवर्ती सूची में कौन सा विषय है, फटाफट बताइए। और देखिए अगर किसी को लेने में सब्सक्रिप्शन लेने में कोई प्रॉब्लम आती है तो नेक्स्ट निम्न में कौन सा विषय केंद्रीय सूची में नहीं है? कौन निम्न में कौन सा विषय केंद्र सूची में नहीं है, ध्यान से सुनिएगा। तो यहां पर दोस्तों अगर मैं सही क्वेश्चन की बात करूं तो केंद्र सूची में नहीं है, इसका सही आंसर रहेगा मजदूर संगठन, बिल्कुल सही है, यानी कि option C is the right answer. Panchayati Raj विषय है, तो पंचायती राज विषय है राज्य की सूची में, तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। ठीक है, राज्य की सूची में इसका सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन राज्य सूची में नहीं है? कौन राज्य सूची में नहीं है? तो निम्नलिखित में से कौन राज्य सूची में नहीं है? तो इसका सही आंसर रहेगा बिल्कुल दोस्तों सुरक्षा नहीं है। ठीक है, यहाँ पर किसमें राज्य सूची में नहीं है? तो देखिए राज्य सूची में कृषि भी आता है, जेल भी आती है, सिंचाई भी आती है, बट सुरक्षा नहीं आती। ये किसमें आती है? union list में। ठीक है, चलिए, शिक्षा को किस संविधान संशोधन द्वारा राज्य सूची से हटाकर समवर्ती सूची में शामिल किया गया है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है क्योंकि पहले ये जो शिक्षा था ये राज्य सूची के में आता था, बट अभी ये समवर्ती सूची में यानी कि concurrent list में आता है और इसका सही आंसर रहेगा बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत। ठीक है ना, option B is the right answer. Next है, संघीय संसद राज्य सूची के विषय पर भी कानून बना सकती है। अंतर्राष्ट्रीय इसमें आपको बताना है कौन सा सही आंसर रहेगा। यहां पर क्या पूछा गया है दोबारा से पढ़ देते हैं। संघीय संसद राज्य सूची के विषय पर भी कानून बना सकती है। तो यहां पर दोस्तों पहला लिखा है अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को प्रभावी बनाने हेतु, बिल्कुल सही है, तो बना सकती है। संबंधी राज्यों की सहमति से, बिल्कुल ये भी मैंने आपको पॉइंट शुरू में डिस्कस कर दिया था। राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू रहने की अवस्था में, बिल्कुल ये भी राइट है। राष्ट्रीय हित में जब राज्य सभा दो तिहाई बहुमत से इस आ, इस हेतु प्रस्ताव पारित करे, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर चारों यानी कि सभी चारों पॉइंट सही है, तो सभी इन सभी पॉइंट पर संसद राज्य सूची के विषय पर भी कानून बना सकती है। ठीक है प्यारे दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में सभी विधायी मुद्दे शामिल हैं, फिर भी कोई ऐसी मद हो सकती है जिसका उल्लेख किसी भी किसी में भी न हो, उस मद पर कानून कौन बनाएगा? तो जैसे मैंने आपको बताया था कि केवल संसद उस मद पर कानून बना सकती है। ठीक है भाई, समझ में आ रही चीजें। चलिए, भारतीय संविधान के अंतर्गत अविशिष्ट अधिकारों का अर्थ है, बिल्कुल दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा अधिकार जिनको केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में स्पष्ट रूप से शामिल नहीं किया गया है, तो सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा प्यारे दोस्तों। ठीक है ना। चलिए, रेलवे भारत के संविधान में कौन सी लिस्ट में आता है? तो रेलवे भारत के संविधान में केंद्र सूची लिस्ट में आता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा। निम्न में से कौन सा विषय राज्य सूची में सम्मिलित नहीं है?
तो प्यारे दोस्तों ये क्वेश्चन आई थिंक रिपीट हो गया है या रिपीट नहीं हुआ है, शिक्षा रहेगा इसका सही आंसर। ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे दोनों दोनों तरीके से पूछा जा सकता है कि ये union list में है तो आपका union list में भी गलत रहेगा, राज्य सूची में पूछे उसमें भी गलत रहेगा क्योंकि ये concurrent list में आता है। ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं।